नमस्कार सभी को। यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को देखेंगे और ये जो क्वेश्चंस होने वाले हैं मैथमेटिक्स के होंगे और जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग सारे के सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस करेंगे जितने हो सकेंगे। अगर आप jamia millia islamia का जो भी Entrance Exam होता है क्लास इलेवेंथ का, CHS का होता है या AMU का होता है, तीनों में से किसी की भी तैयारी कर रहे हैं या कोई पॉलिटेक्निक एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the length of rectangle is increased by one third. तो सबसे पहले समझिए कि लेंथ ऑफ रेक्टेंगल, अब एरिया के बारे में पूछा गया, लेंथ को क्या किया गया, बढ़ाया गया है, वन थर्ड बढ़ाया गया है, मतलब पहले जो लेंथ थी उससे वन थर्ड उसको इंक्रीज कर दिया गया। और जो विथ है, डब्ल्यू आई डी टी एच होगा, यहाँ पर स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गई, विथ मतलब ब्रेथ, उसको वन थर्ड क्या कर दिया गया, रिड्यूस कर दिया गया है। पूछा क्या गया, area is reduced by area में कितना रिडक्शन होगा, ये चीज़ पूछी गई है। तो देखिए बहुत सिंपल सा है, जैसे अगर मान लीजिए लेंथ पहले एल थी, ब्रेथ मान लीजिए पहले बी थी, ठीक है। अब नई लेंथ क्या हो जाएगी, अब देखिए जो लेंथ अब नई हो जाएगी क्योंकि कितनी बढ़ी है, वन बाई थर्ड बढ़ रही है, तो एल में क्या कर दीजिए, एल बाई थ्री को ऐड कर दीजिए। तो L plus L by three क्या करेंगे, तो फोर एल अपॉन थ्री हो जाएगा, पहली चीज़ हो गई। इसके बाद width reduced by one third, अब विथ पहले कितनी थी तो बी थी, अब उसमें से क्या कर दिया गया, विथ को रिड्यूस किया गया तो माइनस बी बाई थ्री हो जाएगा क्योंकि वन थर्ड रिड्यूस किया, कितना आ जाएगा, टू बी अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब अगर न्यू एरिया निकाला जाए तो एरिया न्यू अगर निकालें तो ये कितना हो जाएगा, एल इंटू बी नया हो जाएगा। अब देखिए फोर एल बाई थ्री पहले था, मतलब नया four L by three length है, और ब्रेथ अगर आप देखें तो टू बी अपॉन थ्री है, ठीक है। अब यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा फोर इंटू टू हो जाएगा एट, ठीक है, तो eight B upon three three ज़ा नाइन, ये eight L B upon nine, B L या एल बी लिख सकते हैं, एल बी अपॉन नाइन। तो पहले एरिया क्या था, एल बी था, लेंथ इंटू ब्रेथ था, अब क्या हो गया, eight L B upon nine हो गया, ठीक है। तो कितना रिडक्शन हुआ, तो पहले था वन, अब हो गया है एट बाई नाइन, तो रिडक्शन कितना हो गया, वन अपॉन नाइन का रिडक्शन हो गया। तो इसलिए यहाँ क्या ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the sum of three numbers of A P is twenty four. तो देखिए आपको तीन नंबर्स दिए गए हैं और तीन नंबर का जो सम दिया है एपी में वो कितना है, ट्वेंटी फोर है। प्रोडक्ट कितना दिया है, फोर फोर्टी दिया है। फाइंड द नंबर्स, आपको नंबर्स बताने क्या होंगे। देखिए बहुत आसान है, जब भी तीन नंबर एपी में दिए हों तो क्या करना होता है, तो करना कुछ ऐसा है कि पहले नंबर को ए माइनस डी ले लीजिए, दूसरे नंबर को ए ले लीजिए और तीसरे नंबर को ए प्लस डी ले लीजिए, ठीक है। क्या कहा हमने, पहला नंबर हो जाएगा ए माइनस डी, दूसरा नंबर हो जाएगा ए और तीसरा हो जाएगा ए प्लस डी। कुछ इस तरीके से इसको कर लीजिए। अब देखिए सम आपको दिया गया था थ्री नंबर्स का ट्वेंटी फोर, अब तीनों को जब जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, A minus D प्लस ए आएगा प्लस ए प्लस डी आएगा, और इसकी वैल्यू क्या दी है, 24 दी हुई है, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये डी और ये डी कट गया, यहाँ से आपको थ्री ए की वैल्यू 24 मिल गई। तो थ्री ए को आप क्या लिख सकते हैं, 24 के इक्वल लिख सकते हैं, आपने लिख दिया। यहाँ से आपको ए की वैल्यू क्या मिल जाएगी, 24 अपॉन थ्री मिल जाएगी। और 24 अपॉन थ्री का मतलब क्या है, 24 अपॉन थ्री का मतलब है 8, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, 8 हो गया, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या करेंगे, इसके बाद आपको कहा गया प्रोडक्ट जो है वो कितना है, 440 है। अब क्योंकि प्रोडक्ट 440 दे दिया तो प्रोडक्ट का क्या किया जाए, प्रोडक्ट का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। अब मल्टीप्लिकेशन कैसे करेंगे इसको देखिएगा। जैसे पहला आपके पास नंबर है ए माइनस डी, ठीक है, तो इसको लिख सकते हैं एट माइनस डी, तो एट माइनस डी पहला हो गया, ठीक है। मल्टीप्लाइड बाय किससे मल्टीप्लाई करना है, एट से, multiplied by eight plus D से, ठीक है। तीनों को मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलने वाला है, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा 440, ठीक है। तो यहाँ पे 440 लिख दीजिए। अब पहले तो 8 को नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये a minus b a plus b a square minus b square वाला फॉर्मूला लग जाएगा, तो 64, ठीक है, माइनस डी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, 440 अपॉन एट हो गया। एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फिफ्टी फाइव हो गया, ठीक है। तो यहाँ से डी स्क्वायर जो मिला वो क्या मिला, 64 माइनस फिफ्टी फाइव मतलब 9 मिला। तो यहाँ से डी की वैल्यू क्या मिल जाएगी, डी की वैल्यू मिल जाएगी 3, अंडर रूट कर दीजिएगा 3 आ जाएगा। अब आपके पास डी आ गया, आपके पास ए आ गया, ए मतलब पहला टर्म है, ठीक है। तो पहला टर्म आपके पास क्या है, 8 है, ठीक है। दूसरा टर्म क्या होने वाला है, तो 8 11 आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा सोचना होगा, 8 11 अगर आपने पहला टर्म 8 ले लिया, लेकिन पहला टर्म लोग ने लिया क्या था, ए माइनस डी लिया था ना, तो 8 ए है और डी 3 है, तो ए माइनस डी करेंगे तो 5 हो जाएगा। तो इसलिए 5 8 11 will be the correct answer, that is option number A, ठीक है। यहाँ पर नन ऑफ the above आप मत लगा दीजिएगा वरना गलत हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहा गया द सीरीज 21 16, देखिए यहाँ पे एक सीरीज दी गई है वो एपी में है। एपी का मतलब ये होता है कि चाहे इन दोनों का डिफरेंस देखें या इन दोनों का डिफरेंस देखें या इन दो, मतलब कोई भी कंसेक्यूटिव टर्म्स का अगर डिफरेंस देखा जाए तो वो अगर सेम आ रहा है तो इसका मतलब वो एपी में है, तो एपी में होगा ये। Which term of AP is minus fifty four, पूछा गया कौन सा टर्म ऐसा होगा जो माइनस फिफ्टी फोर होगा, ठीक है। अब टर्म पूछा गया है तो एनथ टर्म आपको दिया हुआ है, तो एनथ टर्म जो होता है टी एन, उसका फॉर्मूला लगा दीजिए ए प्लस ब्रैकेट में n minus one into D, ठीक है। ये आपने फॉर्मूला लगाया तो देखिए क्या मिल जाएगा, यहाँ माइनस फिफ्टी फोर दिया हुआ था इज इक्वल टू ए आपको पता ही है ट्वेंटी फोर ट्वेंटी वन है, प्लस एन माइनस वन को एज इट इज उतार दीजिए, मल्टीप्लाई बाय डी। अब देखिए डी क्या होता है ये भी समझ लीजिए। डी जो होगा वो आगे वाला टर्म माइनस पीछे वाला टर्म, मतलब sixteen minus twenty one, sixteen minus twenty one minus sixteen ना कर देगा, गलत हो जाएगा, ये माइनस फाइव हो गया, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, minus fifty four as it is उतर जाएगा, यहाँ पे माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक। अब देखिए ये जो ट्वेंटी वन जाएगा वो इधर की ओर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो minus twenty one equal to n minus one as it is उतार दिया और यहाँ लिख दिया माइनस ऑफ फाइव मल्टीप्लाई करके। Minus fifty four minus twenty one अगर आप करेंगे तो माइनस सेवेंटी फाइव हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा। देखिए माइनस फाइव को आप चाहें तो नीचे भेज दें क्योंकि कट जाएगा, ये माइनस और ये माइनस कट गया, एन माइनस वन हो गया, ठीक। अब इसके बाद देखिए क्या हो जाएगा, सेवेंटी फाइव फाइव काट लीजिए तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्सटीन आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, सिक्सटीन है, that is option number B is correct. अगले क्वेश्चन पे आएंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए क्या कह रहा है ना, ट्राइंगल ए बी सी, जैसे आपको एक ट्राइंगल दे दिया गया ए बी सी करके एक ट्राइंगल दे दिया गया, पहले डायग्राम को बना लेते हैं, ठीक है। ऐसे मान लीजिए ये ए है, ये आपका बी है और ये आपका सी है, ए बी सी दिया है। A C is equal to ten, मतलब ये वाली जो लेंथ दी गई है ये कितनी दी है, टेन सेंटीमीटर या टेन मान लेते हैं यूनिट्स दी गई है। ए बी की वैल्यू सिक्स दे दी गई है, मतलब ये सिक्स है। बी सी की वैल्यू एट दी है, इसका मतलब ये एट है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कुछ कि इसका स्क्वायर जो होता है वो इसके स्क्वायर और इसके स्क्वायर के सम के बराबर होता है। इसका मतलब क्या, हम लोग इसमें कह सकते हैं कि ए सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, A B square plus B C square. आपको दिख भी रहा होगा, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ठीक है। तो hundred is hundred is equal to sixty four plus thirty six, तो आपको ये मिल रहा होगा ये आइडेंटिटी। और ये आइडेंटिटी कहाँ मिलती है, जब ए सी क्या होगा, हाइपोटेन्यूज होगा, ठीक है। क्योंकि ये आइडेंटिटी अगर आप याद रखें तो ये पाइथागोरस थ्योरम है, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम में मिलती है कि हाइपोटेन्यूज का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ये वही तो है। इसका मतलब हाइपोटेन्यूज एसी है तो हाइपोटेन्यूज के सामने वाली जो साइड होगी, मतलब सामने वाला जो एंगल होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री, क्योंकि जो एंगल होता है, ठीक है, जो 90 डिग्री एंगल होता है उसके सामने वाली साइड क्या होती है, हमेशा हाइपोटेन्यूज होती है। तो क्योंकि बी एंगल जो होगा 90 डिग्री होगा तभी एसी हाइपोटेन्यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया था एंगल बी क्या होगा, तो एंगल बी हो जाएगा 90 डिग्री, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए सात क्वेश्चन डिस्कस किया था, आठवां क्वेश्चन रहेगा। The sum of first five multiples of seven, तो फर्स्ट फाइव मल्टीपल सेवन के क्या होंगे, ठीक है। तो पहले पांच अगर देखा है तो पहला सेवन हो जाएगा, फिर फोर्टीन हो जाएगा, फिर ट्वेंटी वन हो जाएगा, फिर थर्टी, फिर ट्वेंटी एट हो जाएगा और फिर क्या हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पांच आपको नंबर्स दिखाई पड़ेंगे, पहले पांच मल्टीपल्स हैं किसके, सेवन के। अब इन सबका सम बताना, मतलब सबको जोड़ना, या तो आप सबको सीधे सीधे जोड़ लीजिए या इसका फॉर्मूला लगा दीजिए। फॉर्मूला कैसे लगाएंगे इस चीज को याद रखिएगा।
ठीक है, फॉर्मूला कैसे लगेगा, बहुत आसान है फॉर्मूला। अब जैसे आपको पता होगा जो क्योंकि ये ए पी है और कॉमन डिफरेंस क्या दिखाई पड़ रहा होगा, तो ए इसमें आपको दिखाई पड़ रहा है, ए जो है वो सेवन है, डी जो है डी भी सेवन है। ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, नंबर ऑफ टर्म्स है थर्टी, नंबर ऑफ टर्म्स है फाइव, थर्टी फाइव तो लास्ट टर्म है। आपको सिंपल फॉर्मूला लगाना है एस का। एस जो होगा, एस मतलब इन पांचों टर्म्स का जो सम होगा वो होता है एन अपॉन टू। ठीक है, two A plus N minus one D भी आप लिख सकते हैं या ए प्लस एल भी लिख सकते हैं। अब ये ए क्या है, तो ए फर्स्ट टर्म होता है और एल क्या होता है, एल होता है लास्ट टर्म। ठीक है, जिसमें ए की वैल्यू हो जाएगी सेवन, लास्ट टर्म की वैल्यू हो जाएगी थर्टी फाइव। तो आप निकाल लीजिए एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, नंबर ऑफ टर्म्स थे फाइव, तो यहाँ फाइव अपॉन टू हो गया, मल्टीप्लाई आप किससे कर देंगे, ए प्लस एल से, ए है सेवन और ये है थर्टी फाइव, तो सेवन प्लस थर्टी फाइव कितना हो जाएगा, फोर्टी टू। ठीक है, इसको कट कर लिए ट्वेंटी वन हो जाएगा, ट्वेंटी वन इंटू फाइव क्या हो जाएगा, वन जीरो फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ए ऑप्शन इसमें क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखेंगे, the sum of all integers from one to one thousand one. अब देखिए ऑड इंटीजर्स के बारे में बात करी गई, सभी नंबर्स के बारे में बात नहीं करी गई, पहले तो याद रखिएगा। तो ऑड इंटीजर्स क्या क्या हो जाएंगे, तो पहला वन हो जाएगा, फिर थ्री हो जाएगा, फिर फाइव हो जाएगा, डॉट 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 ऐसे कर दीजिए। ठीक है, और कहाँ तक लेके चलिए, क्योंकि ये भी ऑड इंटीजर है, तो वन जीरो जीरो वन तक। अब इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं ये आपको पहले पता नहीं, क्योंकि सम निकालना वही सेम ऊपर वाला फॉर्मूला लगेगा। नंबर ऑफ टर्म्स तो यहाँ पता नहीं है, ए पता है, एल पता है, तो पहले नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लीजिए। नंबर ऑफ टर्म्स कैसे निकलेगा, लास्ट टर्म से, तो एल का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D, A formula होता है लास्ट टर्म का। ठीक है, ठीक है, तो L is equal to A plus N minus one D कर दीजिए। तो देखिए एल क्या है, वन जीरो जीरो वन है, तो यहाँ वन जीरो जीरो वन लिख दिया, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए, ए मतलब पहला टर्म, आपको पता है पहला टर्म वन है, प्लस एन कितना है, एन ही तो निकालना है, तो N minus one multiply by D, अब डी कॉमन डिफरेंस दोनों का टू हो जाएगा। इसको आप इधर माइनस कर दीजिए तो one thousand one minus one क्या हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा, is equal to N minus one into क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। ठीक है, तो अब टू को नीचे भेजेंगे तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा, इसका मतलब एन माइनस वन की वैल्यू क्या आ गई, फाइव हंड्रेड आ गई। अब एन माइनस वन फाइव हंड्रेड है, इसका मतलब नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, फाइव जीरो वन हो गए। ठीक, अब सम क्या हो जाएगा, सम का फॉर्मूला है एन अपॉन टू, ठीक है, ए प्लस एल, ये आपका सम है। ठीक, अब एन देखिएगा, एन कहाँ पर दिया गया है, नंबर ऑफ टर्म्स है फाइव जीरो वन, तो इसको लिख दीजिए फाइव जीरो वन अपॉन टू। ठीक है, और ए क्या है, ए हमारा वन है, और यहाँ पर हो जाएगा plus one zero zero one हो जाएगा, वन जीरो जीरो टू हो जाएगा। तो इसको ऐसे कर लीजिए five zero one upon two into one zero zero two, इसको आप फिर से कट कर दीजिएगा तो फाइव जीरो वन आ जाएगा, five zero into five zero क्या हो जाएगा, two five one zero zero one, तो इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है लेकिन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हम लोग ने कितने क्वेश्चन डिस्कस किए, नौ डिस्कस किए, दसवां क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। दसवें क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया है, फाइंड लॉग बेस टेन नाइन। अब देखिए जब भी यहाँ पर सब्ट्रैक्शन का साइन हो तो समझ जाइएगा ये जो वैल्यू होती है ये हमेशा डिवाइड में चली आती है। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, लॉग टेन तो रहेगा ही रहेगा, बेस टेन रहेगा, और यहाँ हो जाएगा नाइन अपॉन थ्री, और नाइन अपॉन थ्री को क्या लिख सकते हो, थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा लॉग बेस टेन और यहाँ पे हो जाएगा थ्री। तो लॉग बेस टेन थ्री कहाँ दिखाई पड़ रहा है, ए ऑप्शन दिख रहा है, इसलिए सही हो जाएगा। ग्यारहवें क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ देखिए क्या कहा गया, कॉसेक थीटा। अब यहाँ पर पहले हम सबको सिंपलीफाई सिंपल फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। तो कॉसेक थीटा मतलब क्या होता है, तो कॉसेक का मतलब होता है वन अपॉन साइन थीटा, ठीक है। तो इसको वन अपॉन साइन थीटा लिख दिया, इंटू साइन थीटा पहले से ही था, ठीक है, इंटू साइन थीटा लिख दिया, इंटू टेन थीटा लिखा हुआ था, ठीक है। अब देखिए वन अपॉन जो कॉसेक है, अब देखिए ये चीज़ याद रखिएगा कि सेक थीटा जो होता है ये बराबर होता है वन अपॉन कॉस थीटा, ठीक है। और जो कॉसेक थीटा होता है, ठीक है, ये अगर आपको याद है तो आप कर ले जाएंगे इस क्वेश्चन को, ये होता है वन अपॉन साइन थीटा। और टेन थीटा जो होता है, ठीक है, बराबर होता है वन अपॉन कॉट थीटा, ठीक है। ये तीनों आइडेंटिटीज याद रखिएगा। ये साइन थीटा साइन थीटा कट गया, आंसर क्या आ गया टेन थीटा, तो यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले पे आते हैं। देखिए यहाँ पर सेट से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया, बहुत आसान सा फॉर्मूला इसमें भी लगेगा और आसानी से आप इसको कर लेंगे। यहाँ पर जो ए दिया है वो ट्वेंटी सेवन है, बी की वैल्यू थर्टी फाइव है। ए यूनियन, ये मतलब होता है यूनियन, और इंटरसेक्शन, ए इंटरसेक्शन बी आपसे पूछा गया, आपसे पूछा गया है कितने ए इंटरसेक्शन बी में होंगे, ऐसे इंटरसेक्शन का सिंबल है ये। तो एक फॉर्मूला याद रखिए, ए यूनियन बी का फॉर्मूला याद रखिएगा, आपसे सब कुछ हो जाएगा, A plus B minus A intersection B, ठीक है। ए यूनियन बी का मतलब ये होता है कि ए भी हो और बी भी हो। जैसे मान लीजिए आपको ऐसे कुछ सेट बना दिया जाए तो ये ए था पूरा, ये बी था पूरा, ठीक है, और ये जो आपको छोटा सा दिखाई पड़ रहा है ना, इसमें ए और बी दोनों ही आ गए, इसी को इंटरसेक्शन कहते हैं। और ए यूनियन बी क्या होता है कि मतलब उसमें ये भी आ जाएगा और उसमें ये भी आ जाएगा, ठीक है। तो ए इंटरसेक्शन बी और ए यूनियन बी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब यहाँ पर अगर देखा जाए, ठीक है, यहाँ पर अगर देखें तो सिंपल सी चीज हमको दी गई है। देखिए यहाँ पर ए यूनियन बी की वैल्यू क्या दी गई है, फिफ्टी दी हुई है, फिफ्टी रख दीजिए, इज इक्वल टू ए कितना दिया है, ट्वेंटी सेवन दिया है, रख दीजिए, प्लस थर्टी फाइव दिया है, रख दीजिए, माइनस एक्स, यही निकालना है, इसको एक्स मान लिया गया। अब सिंपल सा फॉर्मूला है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स को उधर भेज दिए, बाकी इधर की ओर भेज दिए, तो इन दोनों को जब आप ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू हो जाएगा, ठीक है। सिक्सटी टू माइनस एक्स बराबर फिफ्टी, तो यहाँ से x जब आप निकालेंगे तो x क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा ना, तो twelve is the correct answer. तो यहाँ पर बी ऑप्शन आप देख भी सकते हैं, बारहवें क्वेश्चन का आंसर भी बारह आ गया।
अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। थर्टीन में देखिए क्या कहा गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको ट्रिग्नोमेट्रिक के बारे में पता होना चाहिए, पता है तो आसानी से किया जा सकता है। कॉस पाई माइनस एक्स की वैल्यू पूछी गई है। अब समझिएगा, पहले ये क्वाड्रेंट बना लीजिए, क्योंकि बिना क्वाड्रेंट के इस क्वेश्चन को नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो देखिए कैसे किया जाएगा, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट जैसे हो गया, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट हो गया, याद रखिएगा एंटी क्लॉकवाइज चलता है, थर्ड हो गया, और ये क्या हो गया, फोर्थ क्वाड्रेंट हो गया। अब पहले क्वाड्रेंट में अगर आप देखें तो होता क्या है, यहाँ पर सब कुछ पॉजिटिव होता है। सब कुछ मतलब ये है sine, cos, tan, cosec, sec, सब कुछ, मतलब ये जीरो डिग्री हो जाएगा, ये नाइन्टी डिग्री, मतलब जीरो से नब्बे डिग्री के बीच में साइन की वैल्यू, कॉस की वैल्यू, टेन की वैल्यू, कॉसेक की वैल्यू, सबकी वैल्यू क्या होगी, हमेशा पॉजिटिव होगी, ठीक है। तो ऐड हो गया, इसको ऐसे याद करते हैं, ऐड शुगर टू कॉफ़ी, ऐसे याद कर लीजिए, ऐड शुगर टू कॉफ़ी करके। अब देखिए एस का मतलब, शुगर का मतलब क्या है, एस का मतलब है साइन यहाँ पॉजिटिव होगा, ठीक है, और साइन के साथ इसका रेसिप्रोकल मतलब कॉसेक इसमें पॉजिटिव होगा, ठीक है, कॉसेक थीटा और साइन थीटा इसमें पॉजिटिव होगा। शुगर टू के बाद टी का मतलब क्या है, टी का मतलब है टेन पॉजिटिव होगा, ठीक है, और कॉट पॉजिटिव होगा। सी यहाँ पर दिया है, सी का मतलब है कॉस, ठीक है, कॉस पॉजिटिव होगा और कॉस का रेसिप्रोकल मतलब एस सी सी एस होता है, तो सेक थीटा भी पॉजिटिव होगा। बाकी और इसमें निगेटिव हो जाएंगे। जैसे यहाँ पर अगर पूछा जाए कि 90 से 180 डिग्री, ये हो गया 180, ये हो गया 270, और ये फिर से क्या हो जाएगा, 360 हो जाएगा, मतलब ये वैल्यू जीरो है और 360 भी है। अब आपसे पूछा जाए क्योंकि कॉस पाई माइनस एक्स पूछा गया है, अब कॉस पाई माइनस एक्स का मतलब क्या है, पाई मतलब होता है 180 डिग्री, याद रखिएगा पाई मतलब होता है 180 डिग्री, 2 पाई मतलब 360, ठीक है। पाई 180 है, इसका मतलब पाई से कम वैल्यू है, और पाई से कम इसका मतलब 90 डिग्री से कम ना कर दीजिएगा। पाई माइनस एक्स का मतलब ये है कि वो यहाँ कहीं लाई करेगा, मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगा। ये वैल्यू कहाँ आएगी, सेकेंड क्वाड्रेंट में आएगी, और आपको पता है सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है, लेकिन कॉस क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। और एक और चीज आपको याद करनी होती है, याद रखिएगा पाई बाई टू लिखा हो या थ्री पाई बाई टू लिखा हो, ठीक है, तो यहाँ पर चीजें बदल जाती हैं। जैसे साइन होगा तो कॉस हो जाएगा, ठीक है, क्या क्या बदलता है, साइन बदल जाता है कॉस में, ठीक है, और कॉस साइन में बदल जाएगा, उल्टा भी होता है। टेन जो हो जाएगा वो कॉट में बदल जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से कॉट टेन में बदल जाएगा। इसी तरीके से कॉसेक जो होगा वो सेक में बदल जाएगा और सेक जो होगा वो कॉसेक में बदल जाएगा। ये अगर आपको पता है तो आप कर ले जाएंगे। अब देखिए क्योंकि ना पाई बाई टू है ना थ्री पाई बाई टू है, इसका मतलब चेंज नहीं होगा।
तो कॉस लिखा है, कॉस कॉस ही रहेगा, और यहाँ पर पाई माइनस एक्स है तो हो जाएगा कॉस ऑफ एक्स, लेकिन निगेटिव में होगा क्योंकि आपको हमने बताया कि कॉस की वैल्यू यहाँ पर सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होती है, निगेटिव होती है, ठीक है, तो इसलिए minus cos x will be the correct answer. चलिए आप एक चीज़ हमको बताएगा, टेन पाई माइनस एक्स अगर होता, ठीक है, तो आप बताइएगा इसकी वैल्यू क्या होती, ठीक है, इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं। फोर्टीन क्वेश्चन भी उसी का ही है, देखिए एप्लीकेशन दे दिया है, ठीक है। इसमें क्या दिया गया, find the value of sine 150। अब देखिए साइन 150 कहाँ लाई करेगा, तो आपको पता है सेकेंड क्वाड्रेंट में लाई करेगा, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन की वैल्यू क्या होती है, साइन की वैल्यू आपने देखी थी पॉजिटिव होती है, ठीक है। अब साइन 150 को क्या लिखा जा सकता है, ऐसे लिख सकते हैं साइन 180 माइनस थर्टी भी लिख सकते हैं इसको। अब साइन 180 माइनस थर्टी को क्या लिखा जा सकता है, साइन 30 लिखा जा सकता है। क्यों, क्योंकि आपको पता है साइन का चेंज नहीं होगा, साइन साइन में ही रहेगा, और 180 माइनस थर्टी क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट में आ रहा है तो ये वैल्यू क्या रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। साइन थर्टी क्या होता है, जीरो वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू होता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, तो इसमें ज़्यादा सोचना ही नहीं था। अगले पे आते हैं, find the equation of line whose slope is one by two. देखिए इसको करने का तरीका बहुत आसान है, चाहे तो आप पहले इक्वेशन को रखिए फिर आगे की ओर करिए, लेकिन बहुत आसान आपको तरीका हम बता देते हैं। देखिए क्या करिएगा, जैसे आपको दिया गया है find the equation of line, इसको 15 नंबर पे लिख दें। यहाँ पर आप जो ऑप्शंस दिए हैं उससे आप लोग देख लीजिए। जैसे स्लोप क्या दिया, वन बाई टू दिया है। इस क्वेश्चन में ध्यान से देखने को मिलेगा स्लोप होता क्या है। स्लोप अगर आप देखेंगे तो जो कोफिशिएंट y का हो, स्लोप का मतलब होता है dy by d x, slope is equal to d y upon d x, ठीक है। डिफ्रेंसिएशन होता है y का विद रिस्पेक्ट टू x। तो पहले आप क्या करिएगा कि y की वैल्यू आप अगर पहले निकाल लें तो आसानी से हो जाएगा। तो इक्वेशन को अगर y के टर्म्स में, पहली वाली इक्वेशन को अगर y के टर्म्स में निकाले तो देखिए क्या आ जाएगी, ठीक है। या इसको और आसान तरीके से अगर बताया जाए तो आप ऐसे समझ लीजिए, अगर कोई भी ऐसी इक्वेशन दी हो, ठीक है, तो आपको करना क्या है, स्लोप जो होता है, देखिए कैसे करेंगे इसको। स्लोप के लिए आप सिंपल याद रखिएगा, जैसे x का कोफिशिएंट यहाँ पर टू है तो उसको ले लीजिए, अपॉन y का कोफिशिएंट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर माइनस फोर है, तो इस निगेटिव ऑफ कोफिशिएंट ऑफ आपको y लेना पड़ता है, तो निगेटिव ऑफ माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस माइनस कट गया, तो टू बाई फोर का मतलब क्या हो जाएगा, वन अपॉन टू हो जाएगा। तो इसलिए स्लोप क्या है, वन अपॉन टू है। बाकी आप अगर किसी में भी देखेंगे आपको स्लोप वन अपॉन टू नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आप स्लोप देखेंगे तो माइनस वन बाई टू आ जाएगा, यहाँ पर three by four minus three by four ऐसे करके आ जाएगा, तो इसलिए ए ऑप्शन जो है वो इसमें सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। सिक्सटीन देखिए क्या कह रहा है, the equation a x square plus b x plus c is equal to zero. तो देखिए आपको एक इक्वेशन दी गई, A x square plus b x plus c equal to zero. Real and unequal roots है, तो पहली बात रियल के लिए याद रखिएगा, रियल के लिए डी या तो बराबर या तो ग्रेटर देन जीरो होता है, ठीक है। इमेजिनरी रूट्स के लिए जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वो लेस देन जीरो होता है। तो रियल के लिए पहली चीज तो हो गई कि डी की वैल्यू, डी क्या होता है, डी होता है b square minus four a c, ठीक है, ये डी होता है। अब ये रियल लेकिन साथ साथ अनइक्वल भी है, अनइक्वल का मतलब यहाँ पर इक्वल वाला साइन हटा दीजिए तो क्या बन जाएगा, d is greater than zero आ जाएगा, तो इसलिए बी सही हो जाएगा। अगर मान लीजिए इसी में रियल भी पूछा होता एंड इक्वल भी पूछा होता तब क्या होता, तब जो डी की वैल्यू होती वो जीरो होती, ठीक है। केवल रियल पूछा होता ना इक्वल दिया होता ना अनइक्वल दिया होता, केवल अगर मान लीजिए रियल दिया होता तो डी की वैल्यू या तो ग्रेटर देन होती या तो इक्वल टू जीरो होती। अगले पे आते हैं, सेवनटीन क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन बहुत आसान पूछे आते हैं, कठिन नहीं पूछे आते हैं। अगर आपने क्लास नाइन टेंथ की तैयारी ठीक से करी है तो भी आसानी से हो जाते हैं क्वेश्चन। 750 ग्राम और 5 केजी का रेशियो पूछा गया है, तो इसका मतलब 750 ऊपर रहेगा अपॉन 5 केजी मतलब 5000 ग्राम नीचे रहेगा। याद रखिएगा ये भी ग्राम है और ये भी ग्राम में ही रखिएगा, नहीं कि एक को केजी में रख दें एक को ग्राम में रख दें तो गलत हो जाएगा। दोनों कट जाएंगे, ये कट गया, ठीक है, ट्वेंटी फाइव से काट लीजिए, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी और जीरो, इसका मतलब आंसर क्या आ गया, थ्री बाई ट्वेंटी आ गया। तो यहाँ पर थ्री बाई ट्वेंटी तो ऑप्शन ही नहीं है, लेकिन एक बार फिर से देख लेते हैं क्या गलती हो गई। ठीक है, पाँच हज़ार के जी था, सेवन फिफ्टी ग्राम था, ठीक है, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी और जीरो ट्वेंटी आना तो ही चाहिए। तो फिलहाल इसमें हमारा जो आंसर आ रहा है वो तो थ्री बाई ट्वेंटी आ रहा है, बाकी ये पता नहीं कैसे ऑप्शन ने दे दिया है, क्योंकि ना ही ये थ्री बाई ट्वेंटी हो पाएगा, ठीक है, ट्वेंटी बाई थ्री भी होता तो ऑप्शन इसमें लगाया जा सकता था, लेकिन चलिए इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन रखते हैं। इसमें आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अगर आपको लगता हो कि इसको सही किया जा सकता है तो कैसे इसको सही किया जा सकता है, या यही यही आंसर इसका सही है। अगर आपको थ्री बाई ट्वेंटी सही आंसर लगता है तो आंसर में थ्री बाई ट्वेंटी कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा। अब ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, पता नहीं सही था कि गलत था, लेकिन फिलहाल हमारा नहीं आ रहा है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन है। एटीन्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, यहाँ पर एटीन्थ लिख देते हैं। How many lines can be passed through one given point. अब देखिए कोई भी एक गिवन पॉइंट है, ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पॉइंट एक दिया है, यहाँ से कितनी लाइनें बना सकते हैं, एक दो थोड़ी ना, ना चार ना दस ना बीस, इनफाइनाइट नंबर ऑफ लाइंस को बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए दो पॉइंट पूछे आते और पूछा था इनमें से कितनी लाइन बनाई जा सकती है, तो इसमें से एक ही लाइन बनाई जा सकती है।
ठीक है, volume of sphere is 4851 centimetre cube. तो देखिए वॉल्यूम दिया है स्फीयर का 4851, कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा, नाइनटीन्थ हो जाएगा, इसको 19 लिख लेते हैं। तो देखिए वॉल्यूम स्फीयर का होता क्या है, तो स्फीयर का अगर आप वॉल्यूम देखेंगे तो four by three pi r cube होता है। तो आप चाहें तो पहले रेडियस निकाल लें, फिर उसको डबल करके डायमीटर निकाल लें, वही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो क्या करना है, 4851 is equal to twenty two by seven रखिए, मल्टीप्लाइड बाय फोर बाई थ्री करिए, four by three pi into r cube. तो पहले आर क्यूब की आप अगर वैल्यू निकाल ले तो आसानी से हो जाएगा। ठीक है, एक एक करके मल्टीप्लाई चाहे तो कर लीजिए या जो भी करना हो कर लीजिए, आर क्यूब की वैल्यू आपके पास आनी चाहिए। तो देखिए आर क्यूब आप निकाल लीजिएगा। ठीक है, जब आप सॉल्व करेंगे इस वैल्यू को तो आपके पास 1157.625 आ जाएगा। फिर आर क्यूब दिया है तो यहाँ से रेडियस मिल जाएगा, इसका अंडर रूट करिएगा। अब देखिए 1000 के आसपास दिखाई पड़ रहा है तो 10 ही इसका होगा, तो 10.5 के आसपास इसका आपको रेडियस मिल जाएगा, 10.5 सेंटीमीटर हो गया। लेकिन क्योंकि रेडियस तो बताना नहीं है, बताना तो डायमीटर है, डायमीटर क्या होता है, डबल द रेडियस होता है, तो टू आर, तो टू मल्टीप्लाइड बाय आर कर दीजिए, आर कितना है 10.5 है, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 21 सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर डी ऑप्शन इसलिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 20 में आते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। ट्वेंटी क्वेश्चन में कहा गया the base radii of two circular cones of same height are in ratio three to four, the ratio of their volumes are. अब देखिए वॉल्यूम का रेशियो आपसे पूछा गया है, तो पहले तो base of of same height मतलब हाइट सेम दी है, इसका मतलब H one upon H two जो है ये वन है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको आर इन रेशियो रेडियस का रेशियो दिया है तो one by R one upon R two की वैल्यू क्या दी है, थ्री अपॉन फोर दी हुई है। वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम अगर कोन का देखा जाए तो वॉल्यूम ऑफ कोन का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, one upon three pi r square h होता है। सिलेंडर का क्या होता है, सिलेंडर का होता है पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, कोन का क्या होता है, वन बाई थ्री बस लग जाता है। तो पहला वाला कोन अपॉन दूसरा वाला कोन, अब वन बाई थ्री तो दोनों में सेम रहेगा, पाई भी सेम रहेगा, एच भी सेम है, तो क्या कह सकते हैं R one upon R two का होल स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। अब R one upon R two value three upon four है तो थ्री अपॉन फोर का इसको होल स्क्वायर मतलब नाइन बाई सिक्सटीन के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन इसलिए सही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है, एक क्वेश्चन इसके बाद और डिस्कस करेंगे। इसमें कहा गया एक लार्जेस्ट राइट सर्कुलर कोन को क्या करना है, इंसर्ट करना है किसके अंदर, क्यूब के अंदर, जिसकी आपको साइड जैसे मान लिया क्यूब है, क्यूब को हम लोग स्क्वायर की तरह मान लेते हैं अभी फिलहाल, क्योंकि थ्री डी बनाने कोई मतलब नहीं है। ऐसे मान लिया मान लिया हम लोग ने क्यूब को, इसकी साइड दी है फोर सेंटीमीटर का साइड है। अब कहा गया रेडियस क्या होना चाहिए लार्जेस्ट सर्कुलर कोन का। अब देखिए सर्कुलर कोन जो होगा कुछ यहाँ पे इस तरीके से होगा, ठीक है, उसका जो बेस होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, तो बेस जो है वो बराबर हो गया इसके साइड के। तो हम लोग, और जो बेस है वही इसकी हाइट भी दिखाई पड़ रही होगी, मतलब जो इसका ये साइड दिखाई पड़ रही है वही साइड ये भी है, ठीक है। तो हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो हाइट है, ठीक है, या जो कहें साइड है क्यूब की, वो किसके बराबर है, डायमीटर के बराबर है। आपसे पूछा क्या गया था, रेडियस, तो डायमीटर को क्या लिख सकते हो, टू आर। तो टू आर की वैल्यू क्या हो गई, टू आर की वैल्यू हो गई फोर, और टू आर फोर हो गया तो आर क्या हो जाएगा, टू सेंटीमीटर हो जाएगा। तो रेडियस क्या होना चाहिए, टू सेंटीमीटर होना चाहिए, वही हम लोग मैक्सिमम इंसर्ट कर सकते हैं एक क्यूब के अंदर, जिसकी साइड क्या होगी, फोर सेंटीमीटर। लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसमें देखिए बहुत सिंपल चीज इसमें कही गई है, find the point of intersection of lines. अब देखिए इंटरसेक्शन निकालना बहुत आसान है। इंटरसेक्शन का मतलब ये है कि x और y की वैल्यू बतानी है। तो आपको दो इक्वेशन दी गई है, तो यहाँ पर फाइव एक्स है, यहाँ पर टू एक्स है, तो पहले x के टर्म्स में इसको हम लोग इक्वेट कर लेते हैं। तो क्या करिए, पहली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए और दूसरी इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो देखिए अब टू से मल्टीप्लाई करेंगे इस इक्वेशन को तो ऐसे कुछ मिल जाएगा टेन एक्स, ठीक है, टेन एक्स हो जाएगा। बेटर ये है, देखिए यहाँ पर एक प्लस है और एक माइनस है, तो ये करिए कि वाई वाले पहले हटाते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, आसान हो जाएगा, सीधे सीधे आप जोड़ दीजिएगा। तो इक्वेशन वन में देखिए सेवन और थ्री एलसीएम ट्वेंटी वन, तो क्या करिए इसको थ्री से वन, पहली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई किया, सेकेंड इक्वेशन को से सेवन से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो पहली इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करने पर देखिए क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा फिफ्टीन एक्स प्लस हो जाएगा ट्वेंटी वन वाई बराबर क्या हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन। इसी तरीके से सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन एक्स, ठीक है, प्लस यहाँ पर सेवन थ्री ट्वेंटी वन तो माइनस ट्वेंटी वन वाई हो जाएगा, और सेवन सेवन जा क्या हो जाएगा फोर्टी नाइन हो जाएगा। अब आप दोनों इक्वेशन को जोड़ दिए सीधे, जब जोड़ेंगे तो देखिए क्या मिल जाएगा ट्वेंटी नाइन एक्स बराबर ये हो जाएगा फिफ्टी एट, ठीक है, फिफ्टी एट हो गया ना, जोड़ दीजिएगा forty nine plus nine fifty eight, तो एक्स वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई। अब एक्स की वैल्यू टू आ गई तो यहाँ पर भी टू दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर भी टू दिखाई पड़ रहा है। अब क्या करिए, किसी भी इस वाली इक्वेशन मान लीजिए एक्स वैल्यू पुट कर देते हैं, तो two into two minus three y is equal to seven, तो थ्री वाई की वैल्यू क्या आ गई, टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री, ठीक है, फोर माइनस सेवन और फोर माइनस सेवन का मतलब माइनस थ्री, तो थ्री वाई की वैल्यू आ रही माइनस थ्री, तो वाई क्या आ जाएगा, माइनस ऑफ वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसलिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ माइनस वन है, ऊपर में प्लस वन दिया था। तो इस तरीके से हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। इसके अलावा और भी कई सारे एमसीक्यूज हैं, कई सारे प्लेलिस्ट में लगाए गए हैं, उससे आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो सकती है, तो उसको जरूर देख लीजिएगा और अपना रिवीजन ठीक से करते रहिए। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।